हेलो दोस्तों आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स क्रिकेट चैनल आज हम लोग बात करेंगे पाकिस्तान वर्सिस बांगलादेश के मैच के बारे में वीडियो अकेंटे देखिए वीडियो अकेंट में मैं आपको बताऊंगा मेरे इसाब से कौन से टीम ये मुकाबला जीतेगी पहले बात करें पाकिस्तान की तो क्या पाकिस्तान ये मुकाबला जीत कर कौलिफाई कर सकता है तो कौलिफाई दो कर सकता है पर जिस मार्जिन के साथ ये मुकाबला उने जीतना पड़ेगा कौलिफाई होने के लिए वो काफी काफी बड़ा है और लगभग इंपॉसिबल है बात करें पाकिस्तान के लिए निव disc नहीं पहुच सकता वहीं अगर फरें पहले बैटिंग करें तो ऐसमें पाकिस्तान जो कॉलिफाय दो कर सकती है पर उसके कंडिशन्स लगबग इंपॉसिबल है क्योंकि अगर पाकिस्तान ने पहले बैटिंग की तो उन्हें ये मुकाबला 315 रणों से जीतना पड़ेगा यानि कि वह बहुत बड़ा स्कोर है 315 रणों से कोई भी टीम शायद जो है मुकाबला नह ही नहीं सकते ऐसे में यह मुकाबला दोनों ही टीमों के बीच में एक इंट्रेस्टिंग कॉंटेस्ट तो होगा पर इसका इंपॉर्टंस पॉइंट स्टेबल में तो ज्यादा नहीं है वही बंगलादेश की बात कर तो यह अपना पिछला मुकाबला हार क्या रहे हैं उपर नीचे ही रहा है कुछ मुकाबले जीते कुछ रहे जोए औदेश्ट्म अच्छा परफॉर्म भी किया यह उप चुश मेंकी बंगलादेश है है 208 299 एरंड बनेंगे ऐसा मेरा प्रेडिक्शन है अभी बात करें मेरे प्रेडिक्शन की तो मेरा प्रेडिक्शन मुकाबला जीतेगी बंगलादेश मुझे लग रहा है बंगलादेश पाकिस्तान को हरा देंगे बड़िया परफॉर्म करेंगे और अपना वर्ल्ड कप एक जीत के साथ खतम करेंगे तो मेरा प्रेडिक्शन है बंगलादेश आपको क्या लगता है जरूर से कमेंट कर दीजे और मुझे ये भी बताईए कि क्या आपको पता है कि क्रिकेट में शॉट पैंट्स का यूज क्यू नहीं किया जाता हम लोग जानते है फुटबॉल में शॉट्स का यूज होता है तो क्रिकेट में भी शॉट पैंट्स का यूज होना चाहिए अगर आपको पता है कि इनका उस क्यूं नहीं होता तो तो बहुत बढ़िया वाते पर आगर आपको नहीं पता तो इस टापिक पर मैंने वीडियो बनाया है उसका लिंक में डेस्क्रिप्शन में दे दूंगा तो उस वीडियो को जरूर देखिए ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए चैनल को सब्स्ट्राइब कर दीजिए जय हिंदु